करते हैं Brokerage house की Report की, कहां पर नजरें होंगी बताने के लिए जुड़ गए हैं गौरव। गौरव बताइए।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं Titan की। तो Titan के नंबर्स अगर हम नंबर्स की बात करें तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहे हैं, 23% वाई वाई ग्रोथ है और ये जो 20% से ज़्यादा ग्रोथ है वो फोर्थ क्वार्टर के लिए उन्होंने कंटिन्यू रखा है और इसी के चलते हुए Morgan Stanley ने अपना मेंटेन किया है इक्वल वेट का रेटिंग और टारगेट प्राइस दिया है three thousand one hundred and ninety rupees, जहाँ पे एच एस बी सी ने अपना बाय रेटिंग मेंटेन किया है और टारगेट प्राइस जो है वो बढ़ा के फोर थाउजेंड एंड टू हंड्रेड का किया है। अगला स्टॉक हमारे पास है वो है Godrej Consumer, जहाँ पे हमें कहीं पे वीक सेल्स देखने को मिले बट कहीं पे वो इनलाइन थे। अ, इंडिया का ऑर्गेनिक ग्रोथ भी कहीं पे वीक था बट उनका उसके अलावा एबिटा मार्जिन कहीं पे बढ़ने की आशंका है और इसके चलते हुए हमें यहाँ पे भी Morgan Stanley का एक ओवरवेट देखने को मिल रहा है, जहाँ पे उनका टारगेट प्राइस है one thousand and seventy two rupees का, जहाँ पे सी एल एस ए ने सेल रेटिंग देके रखा है और टारगेट प्राइस दिया है नाइन हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स रुपीज़ का। उसके अलावा हमारे पास है adani wilmar, जहाँ पे नुवामा का मानना यह है कि एफ एम सी जी के वॉल्यूम्स तो काफ़ी अच्छे थे और आगे जाके ब्रांडेड ऑयल और फूड में भी कहीं पे अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है फेस्टिव सीजन को चलते हुए और इसीलिए उन्होंने अपना बाय रेटिंग मेंटेन रखते हुए टारगेट प्राइस जो है वो फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का दे रखा है। kalyan jewellers ने भी अपने नंबर्स दे रखे हैं क्यू थ्री अपडेट्स के और उसके जैसे वो जो नंबर्स है वो कहीं पे काफ़ी इनलाइन थे जो एक्सपेक्टेशन थे उससे और रादर कहीं पे ज़्यादा अच्छे थे। एसेट लाइट मॉडल जो है उन लोग का एक्सपांशन का वो कहीं पे काफ़ी अच्छे तरह से प्ले आउट कर रहा है और इसीलिए एच एस बी सी का मानना यह है कि स्टॉक प्राइस जो है वो फोर हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट कहीं पे रीच आउट कर सकता है इन नियर टर्म। अगली अगर हम बात करें तो वो है IRCTC, जहाँ पे वंदे भारत की अपॉर्चुनिटी की वजह से ये स्टॉक जो है वो काफ़ी फोकस में रहा है और इसी के चलते हुए इन्वेस्टेक का मानना यह है कि आगे जाके फोर्टीन हंड्रेड करोड़ का एबिटडा अपॉर्चुनिटीज़ आने की आशंका है और इसीलिए उन्होंने टारगेट प्राइस जो है वो बढ़ा के वन थाउजेंड एंड एटी रुपीज़ करके रखा है और बाय रेटिंग उनका बरकरार रखा है। अगर हम LIC की भी बात करें तो भी एमके का मानना यह है कि कहीं पे ग्रोथ रिवाइवल जो है वो हमें एफ वाई ट्वेंटी फाइव में देखने की काफ़ी आशंका है और जो फेयर वैल्यू में हिट आने वाला था वो कहीं कहीं पे काफ़ी लिमिटेड रहा है और इसीलिए उन्होंने टारगेट प्राइस बढ़ा के नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का किया है। और लास्ट हमारे पास है सूला वाइन्स आज के लिए, जहाँ पे सी एल एस ए का मानना यह है कि गवर्नमेंट महाराष्ट्र ने जो सब्सिडी है वो फिर से पाँच साल के लिए आगे बढ़ा के रखी है और इसीलिए कहीं पे जो कंसर्न्स थे इन्वेस्टर्स के वो कहीं पे हटते हुए देखने को नजर आ रहा है और इसी के चलते हुए वॉल्यूम्स भी कहीं पे हमें अपटिक देखने को मिल सकता है और इसीलिए उन्होंने अपना टारगेट जो है वो आउट परफॉर्म से अपग्रेड करके बाय रेटिंग पे दिया है और प्राइस जो है वो भी एट हंड्रेड एंड सिक्सटी थ्री का देखे रखा है। तो इसी के चलते हुए ये stocks पे हमें नज़र रखने की काफ़ी ज़रूरत है।
हम्म, ठीक है, तो ये कुछ stocks होंगे जो कि आज फोकस में रहेंगे इन रिपोर्ट्स के चलते। थैंक यू गौरव आपका ये पूरा एनालिसिस करने के लिए। तो Titan पर आज ज़रूर नज़र रखिए क्योंकि आज खबर भी है, क्वार्टरली अपडेट काफ़ी स्ट्रांग आए हैं और Brokerage house के रडार पर भी है ये स्टॉक। Morgan Stanley ने तीन हज़ार एक सौ नब्बे रुपये प्रति शेयर का लक्ष्य दिया और एच एस बी सी ने भी यहाँ पर खरीदारी की राय दी है, टारगेट प्राइस भी बढ़ा दिया, तीन हज़ार नौ सौ से बढ़ाकर चार हज़ार दो सौ का कर दिया है। तो Titan फोकस में रहेगा। Godrej Consumer पर नज़र रखिए, यहाँ पर भी एक हज़ार बहत्तर का लक्ष्य दिया है और इसके अलावा काफ़ी सारी रिपोर्ट्स Godrej Consumer पर भी निकल कर आई है और मैरिको भी आज फोकस में रहेगा। तो आज हम देख रहे हैं कंजम्पशन स्पेस काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है क्वार्टरली अपडेट और ब्रोकरेज रिपोर्ट्स के चलते।